और दोस्तों कैसे हो आप लोग, मैं आप सभी को welcome करता हूँ आपके favourite YouTube channel JR tutorials में। मैं हूं गौरव मुंद्रा, जो आपको पढ़ाता है दोस्तों SP, OCM and economics, है ना। पता है ना यार दोस्तों, इकोनॉमिक्स यार सब्जेक्ट हमने डाला है। और साथ ही साथ दोस्तों आज पता है कौन सा लेसन चल रहा है भाई, आज चल रहा है लेसन नंबर सेवन। अगर कोई बच्चा है जिसको पता नहीं इकोनॉमिक्स यहाँ पे ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, तो क्या कर रहे हो आप, किधर हो आप, क्या किधर हो आप यार। लेसन नंबर सेवन आज हम सीखने वाले, ठीक है। हाँ क्या कह रहे हो, बच्चा कह रहा है सर मैं तो पहली बार आया हूँ, मुझे पता नहीं क्या चल रहा है। अच्छा ठीक है बताता हूँ मैं आपको। पहले बता दूं, हम दोस्तों एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। If by chance आप दोस्तों कॉमर्स के बच्चे नहीं हो, अरे कोई बात नहीं, आप साइंस के बच्चे हो, अरे क्या बात है यार। तो हमारे जो यहाँ पे साइंस के टीचर्स भी और एकदम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंटेड टीचर्स है जो आपको सिखा रहे साइंस। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लाइक करके जाना है और सब्सक्राइब भी करना है ना, क्योंकि आपको दोस्तों साइंस की जो वीडियोज है जाके चेकआउट करनी है। पूरा प्लेलिस्ट देखो, चेक करो, जो भी आप वीडियो देखना चाहो, लेक्चर देखना चाहो, आप देख सकते हो। बाकी आ जाओ मेरे पुराने बच्चे, आ जाओ जो हमारे कॉमर्स के प्यारे बच्चे हैं ना, आप लोग बेसब्री से इस लेक्चर का, इस लेसन का इंतजार कर रहे थे, आज वो दिन आ चुका है, है ना दोस्तों। लेकिन आज लेसन कौन सा सब्जेक्ट का है सर? आज हम दोस्तों सीखने वाले लेसन नंबर सेवन, वो भी कौन से सब्जेक्ट का पता है दोस्तों, इकोनॉमिक्स का, ठीक है। अगर कोई बच्चा है जिसका सिक्स्थ लेसन अब तक कंप्लीट नहीं हुआ है, तो यार दोस्त पहले आपको वो कंप्लीट करना है, उसके बाद ये स्टार्ट करना है, है ना। एक मोमेंटम बना रहेगा, क्योंकि आपको भी अच्छा लगेगा ना यार, आपने सिक्स्थ लेसन कंप्लीट कर लिया, अब आप सीधा आ चुके हो सेवन पे, अब ऑलमोस्ट आपका पोर्शन भी बहुत जल्द कंप्लीट हो जाएगा, है ना। क्योंकि यार कितने चैप्टर्स है, सिर्फ टेन ही तो चैप्टर्स है, और आज हम दोस्तों लेसन नंबर सेवन पे है, तो क्या बात है यार, एक एक मतलब राउंड ऑफ अप्लॉज आपके लिए भी दोस्तों कि आप बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई कर रहे हो, है ना। बिल्कुल यार, आप बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई कर रहे हो। और आज सेवेंथ लेसन का दिन है, और ये जो लेसन है ना एकदम आसान चैप्टर। बच्चा कह रहा है सर क्या बात कर रहे हो, अब तो अब अंदर से जोश आ चुका है इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ाई कर, करने का और एग्जाम में अच्छे स्कोर करने का। अरे वेरी गुड, क्या बात है। तो अब पूरा फोकस किस पे, इस लेक्चर पे, ठीक है। आपको दोस्तों लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, वो तो कर रखा है आपने। और दोस्तों फॉलो करना है मुझे, ठीक है। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, प्यार बांटना है, कोई भी डाउट है यहाँ पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी कमेंट सेक्शन तो मैं आपको प्यार बांटना ही है, ठीक है। चलो चलो चलो, अब सारे बातें को रखते हैं साइड में, सीधा चलते हैं लेसन पे। लेसन का नाम है दोस्तों Unemployment in India. इंडिया हमारा प्यारा देश, लेकिन सर ये अनएम्प्लॉयमेंट, सर ये क्या होता है, कुछ नया नया ऐसा लग रहा है। अरे ऐसा नहीं बोलना, देखो नाराज हो जाऊंगा। अनएम्प्लॉयमेंट यार इसमें क्या नया है, मतलब दोस्तों कोई एक ऐसा इंसान जो बहुत ही काबिल है, एकदम टैलेंटेड इंसान है, वो एकदम फ्री इंसान है, वो काम करना चाहता है, वो जॉब करना चाहता है किधर जाकर, लेकिन दोस्तों बेचारे के पास जो है ना काम करने के लिए कोई जगह नहीं है, कोई उसे अपॉइंट ही नहीं करना चाहता, उसे कहते हैं दोस्तों अनएम्प्लॉयमेंट। ये तो हमने देखो सिंपल लैंग्वेज में समझा, टेंशन ना लो, आगे इसको और डिटेल में समझेंगे यार। आओ स्टार्ट करते हैं अभी। India is a developing economy.
ठीक है। एंड क्या, one of the fastest growing economy of the world. आपको भी पता है दोस्तों, हमारा जो देश है, आज से अगर हम 100 साल पहले देखें तो हम एक बहुत ही अनडेवलप्ड नेशन थे, लेकिन फिर धीरे धीरे सब कुछ अच्छा होता गया हमारे देश में, है ना। कुछ साल बीते और आज हमारा देश जो है एक अच्छे स्टेबल पोजीशन पे है। हमारी इकोनॉमी जो है, मतलब बहुत दिक्कतें आती है हमारी इकोनॉमी में, हमारे इंडिया की, लेकिन अब इंडिया एक बहुत अच्छे स्टेबल पोजीशन पे है। और आज से दोस्तों, आज से अगर हम 5 से 10 साल की भी बात करें ना, तो मुझे नहीं लगता इंडिया के आसपास भी कोई नेशन होगा। तो आपको एक प्राउड होना चाहिए यार, आप लोग इंडिया के एक देशवासी हो, है ना। तो दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट INTRODUCTION में आपको बताना चाहूंगा कि इंडिया एक डेवलपिंग नेशन है, ये अभी भी इसकी जो डेवलपमेंट है ये अभी भी चल रही है, है ना। तो ये कुछ साल बाद एक बहुत ही ज्यादा सुपर पावर नेशन बन जाएगी, ठीक है सर, ये तो हमें भी पता है। तो ऑब्वियस है सर, इतने टैलेंटेड लोग कैमरा के पीछे बैठे, क्यों नहीं बनेगा हमारा देश। क्या चला है यहाँ पे प्रॉब्लम? लेकिन सर एक प्रॉब्लम है, पता है कौन सी प्रॉब्लम? बताओ बताओ सर कौन सी? ये देखो, problem of unemployment is the biggest challenge. Sir unemployment sir एक बार आप बता सकते हो क्या? ये देखो आपके लिए ना मैंने यहाँ पे लिखा, क्या लिखा है? Unemployment एक ऐसी कंडीशन है ऑफ वन, एक कैसी कंडीशन सर? किसी इंसान की condition of a one which is capable of working. वो जो इंसान है ना दोस्तों, वो काम कर सकता है, बहुत टैलेंटेड इंसान है, वो एकदम मेहनती आदमी है यार, लेकिन सर उसके साथ क्या हुआ ऐसा? Capable of working, actively seeking work, और वो दोस्तों पता है क्या, वो ढूंढ भी रहा है यार कोई तो मुझे काम पे रख लो, मैं काम कर सकता हूँ यार, कोई तो प्लीज मुझे काम पे रख लो। सीकिंग ऑफ वर्क, काम ढूंढ रहा है, उसको सीख, सीख, देख रहा है वो, ठीक है, but unable to find any work. लेकिन बेचारे को दोस्तों कोई अपने ऑफिस में या अपने जगह काम करने की जगह नहीं दे रहा। अब सर तुम तो बोलोगे सर ये तो बड़ी दिक्कत का बात है, क्योंकि सर आपको भी पता है हमारे देश में जो पॉपुलेशन है वो 139 करोड़ के अप्रॉक्सीमेटली है। लेकिन सर ये तो ऑब्वियस है सर, हम लोग यहाँ से समझ सकते हैं, हम खुद जान सकते हैं कि क्या हमारे देश में जो 139 करोड़ लोग हैं, है ना, क्या वो सभी के पास जॉब है? बच्चा कह रहा है नहीं सर बिल्कुल नहीं है। इसमें से आधे कुछ ऐसे हाफ ऑफ द पॉपुलेशन तो सर मुझे ऐसा लगता है कि जो अनएम्प्लॉयड है, बिल्कुल। लेकिन सर इन्हें काम क्यों नहीं मिल रहा है सर? ये लोग ऐसा तो नहीं हमारे देश में कि कोई पढ़ा लिखा नहीं है। देखो दोस्तों ये जो Unemployment वाला जो पॉइंट है ना, ये जो कंसेप्ट है ना, यहाँ पे सिर्फ वही लोग कवर होते हैं जिन्होंने अपनी एजुकेशन कंप्लीट करी है या उनके पास थोड़ा बहुत आइडिया है कि कैसे काम किया जाता है, ठीक है। वो पढ़ सकते हैं, वो लिख सकते हैं, उनके पास एक बेसिक हिंदी का नॉलेज है। मतलब, मतलब एक ऐसे लोग जो बिल्कुल ऐसे कोई काम नहीं करता, जिन्हें कुछ नहीं आता, वो ऐसे लोग हैं, उनको अगर सिखाओगे ना आप, वो पक्का काम करके देंगे। Unemployment की डेफिनेशन में वो लोग आते हैं, वो लोग नहीं आते जो कुछ नहीं कर सकते, बस एक जगह जाके बैठ जाते हैं और लोगों से पैसे की डिमांड करते हैं, है ना। ये लोग Unemployment के लिस्ट में नहीं आते। Unemployment के लिस्ट में ऐसे ही लोग आते हैं जो बहुत ही पढ़े लिखे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़े से भी। आपको अपना नाम पढ़ने आता है, आप यहाँ पे अपना नाम लिख सकते हो, आपको बेसिक हिंदी आती है, है ना, आपको बेसिक एकदम बेसिक इंग्लिश भी आती है, चलो नहीं आती लेकिन आप थोड़ा बहुत भी समझ सकते हो, वो लोग Unemployment में आते हैं। और अगर ऐसे लोग को दोस्तों जॉब नहीं मिले ना, तब उनकी बात होती है Unemployment में, ठीक है।
समझ रहे हो? अब आप सोचोगे सर इनको बेचारे को जॉब क्यों नहीं मिली, सर ये तो बहुत बड़ा दिक्कत की बात है। लेकिन आप ही बताओ, हमारे देश में 139 करोड़ लोग हैं, क्या हर किसी को जॉब मिलेगी क्या? आप सोचोगे अभी, आप ऐसे दिल से सोचोगे अभी सर मिलना चाहिए यार, बेचारे हमारे देश के आदमी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे दिल से नहीं, यहाँ पे दिमाग से काम करना है। आप जॉब किसको दोगे? जो एकदम मेहनत से काम कर रहा है, जिसके पास नॉलेज है, जो टैलेंटेड है, और अगर नहीं भी हो ना, उसको हम सिखाएंगे तो वो काम करेगा। कोई ऑफिस का जो ओनर होता है, है ना, कोई एम्प्लॉयर होता है, वो तो यही दिखेगा, हाँ यार इसको मैं काम पे रख लेता हूँ। तो ये लोगों को Unemployment वाली जो दिक्कत है कम होती है। लेकिन ये हम आगे सीखेंगे। फिलहाल तो ये क्या हो रहा है दोस्तों, लेसन का INTRODUCTION है, ठीक है। यहां से INTRODUCTION में आपको कुछ पॉइंट्स उठाने हैं और ये अपने आंसर में प्रेजेंट करना है, तभी आपका जो आंसर है ना दोस्तों बहुत ज्यादा हैपनिंग सा लगेगा, बहुत ज्यादा अच्छा सा लगेगा, ठीक है। टेंशन मत लो यार, अभी स्टार्ट हुआ है। अगर कोई ऐसा कंसेप्ट है जो नहीं समझ में आ रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपन आगे सब सीखेंगे यार। ये तो INTRODUCTION है, INTRODUCTION में क्यों प्रेशर ले रहे हो? अरे बिंदास देखो, एकदम आराम से सोफे के बैठ, लेटना नहीं है भाई, आराम से बैठना है, पूरा फोकस मेरे पे, ठीक है। कोई प्रेशर नहीं लेगा, आराम से अपन हंसते हंसते ये लेसन को निकालने वाले हैं। अरे बहुत आसान है। चलिए लॉन्ग टर्म, एक सेकेंड, ये वाला पॉइंट हमने मिस किया था ना, unemployment leads to waste of human resource, है ना। ये तो आप मुझे खुद बताओगे। बच्चा कह रहा है सर ठीक है, हम इंटरप्रेट करते हैं आपके साथ। Unemployment ये इसकी बारी कर रहा है, leads to waste of human resource. Sir आप ये कहना चाहते हो कि अगर कोई इंसान है जो इसको थोड़ा सा कम नॉलेज है या उसके पास थोड़ी सी कम स्किल्स है, तो उसके अगेंस्ट में जो होगा, जो एकदम टैलेंटेड इंसान है, ऑफिस वाला तो सर उसको अपने कंपनी में जॉब देगा, लेकिन सर कोई ऐसा इंसान जिसको उसने अपॉइंट नहीं करा वो किधर जाएगा, है ना। वो जो रिसोर्स है हमारे देश का एक आदमी है, वो जो रिसोर्स है उसका तो वेस्ट हो गया ह्यूमन रिसोर्स। वो बेचारा घर पे जाएगा, रो रहा रहेगा, यार मुझे किसी ने लिया नहीं अपने ऑफिस में। नहीं, आपको रोना नहीं है, आपको और मेहनत करनी है सो that आप उससे भी बेटर कंपनी में जाओ। लेकिन कोई तो यार बेचारा वो हार मान जाएगा ना। ये क्या हुआ, unemployment leads to waste of human resource. लेकिन उस दोस्त को बताओ यार हम भी क्या कर सकते हैं, हमारे पास बहुत लिमिटेड सीट है, लेकिन हमारे देश में टैलेंट की कमी नहीं है, है ना। इसलिए तो दोस्तों आपके जो मॉम डैड है आपको दिन भर कहते हैं भाई पढ़ाई कर ले, क्योंकि आजकल तो यार दोस्तों पढ़ाई में आप देखते हो, जहां देखो यार, जहां देखो वहां टॉपर निकलता है, वहीं टैलेंटेड बच्चे निकलते हैं जो अपना जाके स्टार्टअप खोलते हैं, जो भी करते हैं। लेकिन दोस्तों किस फील्ड में आगे आ रहे हो वो लोग? एजुकेशन के फील्ड में, है ना। Unemployment यहाँ पे किस रिलेटेड फील्ड पता चला दोस्तों, एजुकेशन रिलेटेड फील्ड्स की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। कोई और फील्ड से आप कनेक्ट कर सकते हो, लेकिन आपको थोड़ा सा ही आइडिया मिलेगा। लेकिन जब आप एजुकेशन के साथ इस लेसन को कनेक्ट करोगे तब आपको पता चलेगा, ठीक है। समझते हैं, अभी स्टार्ट करते हैं अपन, तो अभी स्टार्ट किया है, अभी तो और लेक्चर्स बचे हैं यार ये लेसन के। चलिए, long term unemployment leads to mass poverty and slow economic development. मुझे आप ही बताओ दोस्तों, जैसे कोई एक इंसान है, उस बेचारे को जॉब नहीं मिली, है ना, वो बेचारा मतलब दुखी दुखी घर पे आया कि यार सॉरी मम्मी जॉब नहीं मिल पाई, है ना, वो कितना सैड होगा ना यार। लेकिन दोस्तों अगर उसका घर जो है वो एक इंसान पे डिपेंड होगा, फिर फिर क्या होगा? अगर मतलब एक हाउस है जिसके पूरा राशन पानी जो है उस इंसान पे ही डिपेंड है और उसको जॉब नहीं मिलती या उसको जॉब से निकाल दिया गया, यार उसका घर कैसे चलेगा?
आप ही बताओ उसका घर कैसे चलेगा, बड़ी दिक्कत की बात है, है ना। तो ये वाला पॉइंट जो है ना दोस्तों, पॉवर्टी, मतलब देश में बहुत गरीबी छा रही है इसके वजह से। मतलब कोई ऐसे लोग हैं जिनको पहले काम पे रखा गया था, लेकिन बेचारे के पास इतनी नॉलेज नहीं थी आज के हिसाब से, आज की टेक्नोलॉजी उसको चलानी ही नहीं आती है, तो यार कंपनी वाले ने उसको काम से निकाल दिया। अब लेकिन वो बेचारा क्या करेगा, वो यहाँ कोई फैमिली होगी, उस फैमिली में चार लोग होंगे जिसमें से एक इंसान काम करता होगा, और वो जो पूरी फैमिली थी चार लोगों की, वो एक अकेले इंसान पे डिपेंड करती थी कि यार ये जो है हमारे बॉस है हमारे घर के, ये काम करने जाएंगे, कुछ पैसे लाएंगे सो that हम हमारा घर चलाएं। लेकिन अब जो पैसे कमाता था अब तो उसको ही जॉब से निकाल दिया, अब क्या होगा, अब उनका घर कैसे चलेगा। बच्चा कह रहा है सर आप भावुक कर रहे हो हमें, सर रो दूंगा मैं। अरे नहीं नहीं, एग्जाम्पल है यार, यहाँ पे ध्यान दो। स्लो इकोनॉमिक डेवलपमेंट आपने कैसे किया दोस्तों, आपने किसी की एक फैमिली को स्ट्रगल में डाल दिया, स्ट्रगल ही तो है यार उसका, आपने जॉब छीन लिया, वो कैसे संभालेगा। लेकिन दोस्तों अब आप दोस्तों दिल से सोच रहे हो, अब यही दिमाग से सोचो, बच्चा दिमाग से सोचना है अभी अपन इतने से क्या कर रहा है, दिल से सोचा, अब दिमाग से सोचते हैं। बच्चा कह रहा है ठीक है सर दिमाग से सोचना बोला है तो ठीक है, ऑन कर देता हूँ पहले दिमाग को, और उसके बाद सर ठीक है, मतलब सर आपने उसको जॉब से निकाला, इसका मतलब ये है कि सर वो थोड़ा सा इनकैपेबल था, उसके पास टैलेंट की कमी थी, उसके पास नॉलेज की कमी थी, तो कहीं ना कहीं ये हमारे देश के ओवरऑल डेवलपमेंट को भी रोक रहा था, क्योंकि यार उसकी जगह हम किसी और को अपॉइंट कर लेंगे ना जो एकदम टैलेंटेड इंसान हो, जो उससे थोड़ा सा टैलेंटेड इंसान हो, मैं यहाँ पे ये कहना डिलीवर करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो ये क्या होता है दोस्तों, हमने उसको निकाला ना तो उसकी वजह से क्या हो रहा था, स्लो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा था। लेकिन जैसे ही हमने उसको निकाला, हमने किसी और अदर पर्सन को एम्प्लॉयमेंट में रखा, तो हमारा जो काम है बहुत अच्छे से हो रहा है ना, हमारी जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है ऐसे ही तेज से होगी, है ना। तो वैसे आपने दोस्तों काफ़ी न्यूज़ चैनल में भी देखा होगा, मतलब ऐसे लोग इकट्ठा हो रहे हैं, हमें हमें जॉब दो, हमें जॉब दो। ये वही लोग हैं दोस्तों जिनके पास कुछ टैलेंट नहीं है, इनके पास कुछ स्किल्स नहीं है, इनके पास ज़्यादातर नॉलेज भी नहीं है, है ना, ये कुछ फील्ड में अच्छे भी नहीं है, लेकिन दोस्तों इनको जॉब पता है कैसी चाहिए, एकदम बड़े बड़े ऑफिसर्स की, इनको गवर्नमेंट के लिए काम करना है। अरे भाई इनसे अगर कोई टेन प्लस टेन भी पूछेगा तो ये पता है कितना, यार मैं अभी सही आंसर देने वाला था, नाइनटीन लिख के आ जाएंगे, ये ऐसे लोग हैं, ठीक है। तो इनको जॉब पे नहीं रख सकते ना भाई, अगर इनको रख लिया तो हमारा देश कैसे बढ़ेगा आगे, ठीक है। तो बस यहाँ पे ये पॉइंट यहाँ पे ये दर्शाना चाहता है। तो I hope यार दोस्तों हमने INTRODUCTION में देखिए अच्छा खासा टाइम दिया है, एंड I hope आपको अच्छे से समझा है, ठीक है। अरे बहुत आसान सा चैप्टर है यार, बचपन से सीखते आ रहे हो Unemployment क्या होता है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, और ठीक है नेक्स्ट करते हैं भाई। कोई लेंथ देख के डरेगा नहीं, दो मिनट का कंसेप्ट है, आओ ध्यान दो यहाँ पे। मीनिंग ऑफ Unemployment अभी हमने सीखा फर्स्ट पेज पे, लेकिन दोस्तों जब हम इकोनॉमिक्स के टर्म के थ्रू बात करते हैं कि Unemployment इकोनॉमिक्स के डेफिनेशन में क्या बोलते हैं इसे, आओ समझते हैं। In terms of economics unemployment is to be studied with respect to unemployment को अगर आप इकोनॉमिक्स के तौर पे समझना चाहते हो तो आप चार तरीकों से समझोगे, आओ समझते हैं। पहला है दोस्तों नेचर।
ठीक है, कोई बात नहीं। अरे सिर्फ आपको देखना है nature, working age group, demand for and supply of labour and prevailing wage rate. अरे कोई दिक्कत नहीं, नहीं समझ आ रहा मतलब कि दोस्तों इन इकोनॉमिक्स आप जब Unemployment की स्टडी करते हो ना दोस्तों, तो क्या करते हो आप, पहले देखते हो अच्छा कौन से फील्ड में काम कर रहा है, अच्छा तू एजुकेशन के फील्ड में है, और देखो एजुकेशन के फील्ड में Unemployment है तू, अरे सॉरी यार उसके लिए तो तेरे को और अच्छा होना पड़ेगा। अच्छा क्रिकेट खेलता है, ओ लेकिन देखो कोई सिलेक्ट नहीं कर रहे, अरे बुरा लगा यार दोस्त, लेकिन आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी खेलना पड़ेगा तभी आपको कोई सिलेक्ट करेगा ना। तो ये नेचर देख रहा है कि आप किस फील्ड में आगे जाना चाहते हो। वर्किंग एज ग्रुप, और मुझे एक बात बताओ दोस्तों यार, क्या हमारे देश में मतलब कितने, नहीं यार चलिए तो बेसिक क्वेश्चन है, अब इसको क्या पूछो यार, आपको भी पता है दोस्तों हमारे देश में जो काम करते हैं लोग उनकी एज कितनी होती है, यहाँ पे ये कहना चाहता है। वैसे अगर हम इकोनॉमिक्स के टर्म पे बात करें दोस्तों तो 15 से 59 ईयर्स तक के जो बच्चे होते हैं, जो भी इंसान होते हैं यार, 59 ईयर्स का बच्चा तो नहीं होता, जो भी 59 ईयर्स एज तक के ग्रुप में है, है ना, तो ये लोगों को दोस्तों हम इसमें कवर करते हैं वर्किंग एज ग्रुप में। अब बच्चा कह रहा है सर जो 60 से ज़्यादा एज के लोग हैं और वो लोग तो सर पैसा कमाते हैं, तो सर आप उनके बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हो? देखो यार दोस्तों इकोनॉमिक्स में ऐसा माना जाता है कि जो 60 प्लस का हो जाता है ना, अब वो उसके रिटायरमेंट की एज है, है ना। हम ऐसे एज ए जनरल कंडीशंस पे वर्क करते हैं, लेकिन अब कोई 80 साल तक भी काम करना चाहे बिंदास कर सकता है यार, कोई रोकना नहीं रहा आपको। लेकिन दोस्तों जब हम एक स्टडी को करते हैं, किसी के बिहेवियर को स्टडी करते हैं, जब एक इकोनॉमिक्स किसी के बिहेवियर को स्टडी करता है तो वो जो एज ग्रुप लेता है ना वो 15 से 59 तक के लेता है। कोई आपको लिखना नहीं आपको लिखना नहीं है ये, ये सिर्फ आपकी बुक में भी दोस्तों सिर्फ इतना ही दे रखा है, मैं तो बस इसको आपको थोड़ा बता रहा हूँ कि यहाँ पे क्या लिखा है। Demand for and supply of labour, आपको लेबर पता है, लेबर बच्चा करे सर कुछ बताओ ना, ठीक चलिए बताते हैं। जैसे देखिए दोस्तों राहुल सर को बनाना है ऑफिस, कोई दिक्कत नहीं, क्या राहुल सर को बनाना है ऑफिस। अभी हमारा जो ऑफिस है हम इसको और भी डेवलप करना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों हम तो नहीं कर सकते ना, हमें तो आता भी नहीं है यार, कैसे करेंगे। लेकिन हमें चाहिए रहेंगे कुछ लेबर्स जो कंस्ट्रक्शन के फील्ड में, जो कंस्ट्रक्शन के काम में दोस्तों बहुत अच्छे से होंगे और उनको पता है कि एक बिल्डिंग कैसे बिल्ड करना है, है ना। तो हम ऐसे लोग को ही मतलब सिलेक्ट करेंगे। अब ये जो लोग हैं ये क्या ये हमारे लिए फ्री में काम करेंगे? अरे राहुल सर आपका चैनल मैंने सब्सक्राइब कर रखा है, आपके लिए फ्री में काम करता हूँ। नहीं नहीं ऐसा तो नहीं होगा ना भाई, उसको भी अपना घर चलाना है। वो बोलेगा ठीक है राहुल सर ऑफिस बनाने का आपका, अच्छा अच्छा ठीक है वो तो बन जाएगा, लेकिन मेरे को दिन का पाँच सौ रुपया चाहिए एज अ वेज। वेज जब हम लेबर को कुछ उसकी सैलरी देते, जब हम लेबर को उसके काम के लिए पैसे देते दोस्तों तो उसे वेज कहते, उसे सैलरी नहीं कहते जब हम लेबर की बात करें। और जब हम कोई ऑफिस में कोई एम्प्लॉय जो है वो किसी के लिए काम कर रहा है, उसके एम्प्लॉयर उसके बॉस के लिए, हम उसको कहते हैं सैलरी। ठीक है, ये वेज और सैलरी का डिफरेंस है, कंफ्यूज नहीं होना है, सीखते। प्रिवेलिंग वेज रेट, अरे मतलब किस वेज, कितने रिटर्न पे आपने उसको वेज दिया, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपने उसको वेज दिया, कोई कोई याद करने की जरूरत नहीं, मेरा मन था आपको उसको समझाने का तो मैंने समझा दिया। ठीक है चलिए आगे चलते।
Unemployment is a situation in which people in age group of 15 से 59 इयर्स, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 15 से 59 हमने बात की थी ना दोस्तों, इकोनॉमिक्स जो है ना एज ए जनरल कंडीशन पे जब वो लोगों की बिहेवियर को स्टडी करता है, जब वो Unemployment को स्टडी करता है, तो वो 15 से 59 इयर्स के एज ग्रुप के लोगों को देखता है। एकदम कोई दिक्कत है यार, कितना आसान है यार ये। देखो दोस्तों, वैसे मुझे लगता है ना एसपी, ओसीएम एंड इकोनॉमिक्स में अगर कोई आसान सा सब्जेक्ट होगा, मतलब एटलीस्ट इलेवेंथ का, तो दोस्तों सबसे आसान सब्जेक्ट जो है ना वो इकोनॉमिक्स। ठीक है, हार नहीं माननी है, थोड़ा सा सेल्फ स्टडी में टाइम दो, लेकिन आसान है यार। चलो चलो चलो, अभी यहाँ पे फटाफट हमें कंप्लीट करना है, हार्डली टेन मिनट्स लूंगा मैं आपको और। चलिए, are able to work at prevailing wage but unable to get a job. आपको भी पता दोस्तों Unemployment मतलब कि अब हमने पे, पहले पेज पे देखा था कि एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पे कोई इंसान है ना, वो काम करने के लिए तैयार है, ठीक है, उसके पास काम करने के लिए स्किल्स भी है, एबिलिटी भी है, नॉलेज भी है, और वो 15 से 59 इयर्स का भी है, लेकिन दोस्तों क्या हो रहा है बेचारे के साथ, उसको कोई काम पे रख ही नहीं रहा है यार, काम पे नहीं रख रहा। क्यों नहीं रख रहा? कि उसको आता नहीं वो काम? नहीं नहीं नहीं, उसको वो काम तो आता है, अरे लेकिन हमें जब जरूरत ही नहीं है, हमें थर्टी एम्प्लॉयज की ही जरूरत थी, अब तुझे काहे को रखे हम, तुझे मैं जब सैलरी दूंगा तो मेरा फालतू का नुकसान हो जाएगा ना, है कि नहीं? आप ही बताओ। देख ऑब्वियस यार, देखो बेसिक से पॉइंट है। आओ दोस्तों अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, for a person to be considered as a employee, अगर इंडिया में आपको एम्प्लॉय के लिस्ट में आना है तो आपको कुछ कंडीशंस फॉलो करनी पड़ती है। अरे बेसिक क्या हुआ, ध्यान दो, should be engaged, should be engaged in work for a minimum number of hours per week. आपको कुछ कंडीशंस कंप्लीट करनी होगी, आपको कुछ कंडीशंस फुलफिल करनी होगी, तभी दोस्तों आप एम्प्लॉयमेंट के उसमें जो कंडीशंस होती है उसमें आप कंप्लीट कर पाओगे। आओ समझे, पूरा ध्यान यहाँ पे। इन इंडिया, इंडिया की क्या कंडीशन है भाई, आओ सीखते हैं। कंसिडर्ड Unemployment, इंडिया में किसी इंसान को Unemployment वो मान लिया जाएगा कि उस बेचारे के पास जॉब नहीं है। कब माना जाएगा ऐसा? जब if he has work for less than fourteen hours per week. अगर कोई इंसान है जो हफ्ते में चौदह घंटे से कम काम करता है, उसे मान लिया जाएगा कि वो Unemployment है, वो एम्प्लॉय नहीं है। बस सिंपल सी बात है। यहाँ पे देखिए बेसिक से कंडीशन से एग्जाम में नहीं आएंगे, लेकिन चाहते हैं कि हम इसको समझ कर ले। आसान है, देखो इसमें क्या समझने जैसा है ना। Those who work for 15 to 28 hours, अगर कोई ऐसा इंसान है, है ना, कोई ऐसा एम्प्लॉय है जो 15 से 28 घंटे काम करता है किसी भी हफ्ते में, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, as a work are considered to be under employed. बच्चे कह रहे सर ये समझ गया ये लाइन, लेकिन सर ये क्या है अंडर एम्प्लॉयड? मतलब कि दोस्तों आपका जो वर्किंग आवर्स था हमने उसको अच्छे से यूटिलाइज नहीं करा, आप और काम पे आ सकते थे, लेकिन जो ओनर है आपका, जो बॉस है आपका, उसने आपको बुलाया नहीं, उसे कहते हैं दोस्तों अंडर एम्प्लॉयड। ठीक है, अब आपके मन में ख्याल आएगा सर फिर कौन से लोग आते हैं जिस जो एम्प्लॉयमेंट के डेफिनेशन में आते हैं, जानना चाहते हो कि नहीं? आओ एक लाइन का डेफिनेशन है, यहाँ पे ध्यान दो। Person working for eight hours per day, that is two seventy three days, समझाता हूँ पहले रीड कर लो, of year is consider टू बी एम्प्लॉयड। मतलब कि सर आप ये कहना चाहते हो अगर कोई इंसान है जो पूरे हफ्ते में, और जितने हफ्ते में कितने दिन होते हैं, सात दिन होते हैं, है ना, तो वो हफ्ते के जो सात दिन है उसमें से हर दिन दोस्तों वो आता है उसके ऑफिस में, उसकी कंपनी में, उसकी फैक्ट्री में, और मिनिमम एट आवर्स काम करके जाता है, तब वो दोस्तों एम्प्लॉयमेंट के डेफिनेशन में आता है। अरे क्या था ये, इतना आसान? हाँ हाँ बिल्कुल। चलिए अब आते हैं दोस्तों इस लेसन के सबसे ज्यादा मेन कंसेप्ट पे, और ये यहाँ से लगेंगे आपके सिर्फ फाइव मिनट्स, लेकिन आपको पूरा ध्यान मेरे पे लगाना है, तभी आपको मजा आएगा पढ़ने में, वरना आपको लगेगा सर क्या कर रहे हो आप, ये कुछ समझ नहीं रहा है। और दोस्तों यहाँ पे कुछ ऐसे कंसेप्ट है जो मुझे आप सिखाओगे। बच्चा कह रहा है सर क्या बात करो, इतने आसान है? अरे बिल्कुल, आओ आओ चलो फटाफट से समझते हैं क्या लिखा है यहाँ पे, टाइप्स ऑफ Unemployment. मतलब बच्चा कह रहा है सर टाइप्स भी है, मतलब Unemployment भी तरह तरह के होते हैं, आओ समझते। रूरल Unemployment, रूरल पता है ना आपको, ऐसी एरिया जो ऐसा कंसिडर किया जाता है जहाँ पे बिल्कुल भी डेवलपमेंट नहीं हो रखा है, हमारे लैंग्वेज में इसे विलेज कहते हैं। और दोस्तों अर्बन एम्प्लॉयमेंट, मतलब कि सर सिर्फ विलेज में ही ऐसा नहीं है कि लोगों के पास काम करने के लिए कुछ है नहीं, देश में जो टाउन है, जो सिटी है, वहां के लोगों के पास भी काम नहीं है, तो अर्बन Unemployment, ठीक है। अब ये जो है ना दोस्तों रूरल Unemployment, ये दोस्तों दो दो पार्ट में डिवाइडेड है, सीजनल Unemployment, डिस्गाइज्ड Unemployment. बच्चा कह रहा है सर ये तो सुना सुना सा लग रहा है। अरे बहुत आसान है भाई, इतना आसान है कि तुम बोलोगे सर इकोनॉमिक्स से आसान कोई सब्जेक्ट ही नहीं है, ऐसा बात करोगे तुम। और दोस्तों अर्बन Unemployment जो है ना, ये भी दो पार्ट में डिवाइडेड है, जिसमें है एजुकेटेड Unemployment, इंडस्ट्रियल Unemployment. अब दोस्तों ये जो इंडस्ट्रियल Unemployment है ना, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ, यहाँ पे पूरा फोकस। चलिए दोस्तों ये जो इंडस्ट्रियल Unemployment है ना, इसके चार पार्ट, ये देखिए पार्ट वन, पार्ट टू, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों पार्ट थ्री और ये पार्ट फोर, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे। अरे पूरे कंसेप्ट को नहीं, सिर्फ ये वाले पार्ट को। ये पार्ट जो है दोस्तों ये हम समझेंगे लेक्चर नंबर टू में। तो अगर हम जब लेक्चर नंबर टू की स्टार्ट करेंगे ना, तो सीधा इंडस्ट्रियल Unemployment लिख के करेंगे, कोई बच्चा ये नहीं बोलेगा सर कुछ समझ नहीं आ रहा है ना, क्योंकि आपको पहले लेक्चर नंबर वन देखना है तब वो समझेगा, ठीक है। आप दोस्तों ये टेबल जो है, ये जो चार्ट है, इसका पहले आप स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है। मैं भी आ रहा हूँ क्या, स्माइल देता हूँ थोड़ा, ये ऐसे स्टोरी डालना लगना चाहिए ना भाई, है ना, कोई खराब सी फोटो नहीं लेगा मेरी। चलिए रूरल Unemployment और अर्बन Unemployment का हम आगे चलते हैं भाई, ठीक है। आप समझ गए ना लेक्चर नंबर टू में हम क्या कवर करने वाले, ठीक है दोस्तों। फिलहाल हम करने वाले रूरल के बारे में, है ना, रूरल Unemployment. आप रूरल का मतलब समझ गए ना दोस्तों, एक विलेज, अगर नहीं समझे विलेज मतलब आपको भी पता है दोस्तों गांव कैसे होते हैं, वहां पे मतलब कुछ डेवलपमेंट नहीं होती, बड़ी बड़ी इमारतें नहीं होती, बड़े बड़े मॉल्स नहीं होते, स्कूल्स जो है वो भी थोड़े छोटे छोटे से होते हैं। वहाँ पे जब आप हॉस्पिटल की बात करो तो वो इतने डेवलप्ड हॉस्पिटल्स नहीं है, वहाँ पे जो डॉक्टर्स है वो भी एकदम टैलेंटेड नहीं है, है ना। बस वो लोग आते हैं दोस्तों रूरल एरियाज के अंदर, है ना। चलिए अब रूरल एरियाज में भी दोस्तों क्या विलेज में हर इंसान के पास आज काम है क्या? क्या हर इंसान के पास जॉब है क्या? बच्चा कह रहा है सर नहीं यार मेरे को तो नहीं लगता, क्योंकि यार मतलब कैसे होगा सर, हमारे देश में अब इतने सारे लोग हैं, ऐसा तो ज़रूरी नहीं ना कि हर किसी के पास जॉब हो। बिल्कुल, बस आओ समझते। रूरल रूरल Unemployment का दोस्तों दो पार्ट है, जिसमें पहला पार्ट है सीजनल Unemployment. बच्चा कह रहा है सर सीजनल मतलब कि सर सीजन के हिसाब से इनके पास जॉब होती है क्या? क्या बच्चे हो यार, वेरी गुड, पढ़ते ही समझिए। देखो यहाँ पे एग्रीकल्चर, सीजनल Unemployment का पहले मतलब दोस्तों ये समझिए कि कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास महीने महीने में जॉब होती है। जैसे कि दोस्तों देखिए यहाँ पे सीजनल एम्प्लॉयमेंट को आप कैसे समझेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। जैसे दोस्तों हमारे देश में आज बारह मंथ है, राइट? अरे कोई ऐसा नहीं ना जो चौदह पंद्रह मंथ फॉलो करता है क्या दोस्तों? देखिए आज हमारे जो ईयर में कितने मंथ्स होते हैं, ट्वेल्व मंथ्स होते हैं, ठीक है। अब सीजनल Unemployment में कुछ ऐसे लोग आते हैं जो दोस्तों साल के छह महीना काम करते हैं और साल के छह महीना घर पे बैठे रहते हैं। बस कंसेप्ट हो गया यहाँ पे खत्म। ये लोग हैं सीजनल Unemployment वाले। बच्चा कह रहा सर क्या बात कर रहे हो? हाँ हाँ, जो मतलब साल के छह महीना काम करते हैं और और साल के छह महीने मजे करते हैं, फुल लेटे रहते एकदम, कुछ काम नहीं आपके जैसा। अरे बच्चा कह रहा है सर ऐसा कैसा बोल रहे हो, बहुत काम है यार, अरे मस्ती कर रहा है। चलिए सीजनल Unemployment में क्या क्या आता है आओ समझते हैं। इसका जवाब तो आप खुद समझ जाओगे। देखो agriculture, farmers have depends upon monsoon for cultivation. जैसे आपको भी पता है दोस्तों, देखिए जो फार्मर है, है ना, उनने क्रॉप्स लगा दी, उनने सीड्स लगा दी, लेकिन अब करेंगे क्या, बारिश का इंतजार करना पड़ेगा ना। जब अच्छी बारिश होगी, अच्छे फसल उगेंगे और फिर वो लोग अच्छा पैसा कमाएंगे। लेकिन दोस्तों बारिश का महीना क्या होता है, जैसे देखिए तो क्या होता है भाई, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल, मतलब देखिए जून से सितंबर के आसपास बारिश होती है। समझिए भाई अब विंटर आ गया, विंटर में मैंगोस नहीं आ सकते ना। अब दोस्तों जो फार्मिंग करता है मैंगोस की या जो भी सीन है, वो क्या करेगा, बारिश का इंतजार विंटर में कहाँ से लाएगा? या कोई भी ऐसा कोई कल्टीवेशन वो फार्मर जो है करता है जो सिर्फ बारिश के हेल्प के थ्रू ही कल्टीवेट हो सकती है, अरे कैसे लाएगा, है ना, विंटर किसमें वो कैसे ला सकता है? बच्चा कह रहा है सर आपकी बात तो सही है, मतलब सर वो आप ये कहना चाहते हो वो बारिश के महीने में बहुत काम करता है लेकिन पूरे साल सिर्फ मजे करता है। वेरी गुड। ये यहाँ पे देखिए also found in tourism, ice factory. देखिए दोस्तों आपको भी पता आइस की जो सेल है, यहाँ पे आप ऐसे कह सकते हो जो आइसक्रीम की सेल है ये समर जो पीरियड होता है समर का उसमें ज्यादा बिकती है, लेकिन यही दोस्तों विंटर में भाई नाक बह रहा है लेकिन भाई को आइसक्रीम खाना है, ऐसा तो नहीं होता है ना। चलिए बाकी दोस्तों देखिए टूरिज्म, आपको भी पता है दोस्तों, जैसे लद्दाख हो गया, वहां पे दोस्तों टूरिज्म की बात कर रहा हूं मैं, लद्दाख में दोस्तों आप बच्चा कह रहे सर लद्दाख क्या बात कर लिया, मैं तो सपने में पहुंच गया अभी। अरे यहाँ पे ध्यान दे पहले, लद्दाख जो है दोस्तों यहाँ पे ऐसा बोला जाता है कि यहाँ पे आप विंटर के टाइम पे नहीं जा सकते, क्योंकि वहां पे दोस्तों माइनस थर्टी से माइनस थर्टी फाइव तक के टेम्परेचर हमें देखने को मिलते हैं, भाई इंसान मर जाएगा। लेकिन उस टाइम यहाँ पे जो टूरिज्म होती है एकदम ना के बराबर होती है। और जैसे ही दोस्तों जो समर टाइम आता है, जून का टाइम आता है, लद्दाख की जो टूरिज्म है भाई साहब क्या ही हाइक होती है। तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहता हूँ, अब वहाँ पे जो टूरिस्टर, जो टूरिस्ट वाले लोग हैं, जो टोटली टूरिस्ट टूरिज्म पे डिपेंड है, वो क्या करते हैं, छः महीना आराम करते और छः महीना जब विंटर चले जाती है काम करते। तो देखो यार हमने काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट कर दिया इसमें, मुझे लगता है सीजनल, लेकिन I am sure आप भूलोगे नहीं, है ना। आसान तो यार, देखो यार अब कोई बच्चा ये नहीं बोलेगा सर सीजनल Unemployment नहीं समझा, अरे देखो यार ब्लॉक मार दूंगा, आसान सा यार। यहाँ पे ध्यान दो, चलिए डिस्गाइज्ड Unemployment, डिस्गाइज्ड मतलब कैसा वर्ड है सर, बहुत अजीब सा लग रहा है, आप समझते पहले। Also known as invisible unemployment, इसको कहते हैं इनविजिबल एम्प्लॉयमेंट। सर इनविजिबल क्यों कहते हैं, आप समझते ना भाई। जनरली क्या लिखा है मुझे नहीं पता चलता कभी कभी। Generally found in villages in India. अच्छा सर मतलब इतना तो समझा हमें, इसको इनविजिबल Unemployment कहते हैं, ये generally found in villages in India. Situation in which more people are doing work than actually required. मतलब कि सर आप कुछ ये कहना चाहते हो, कुछ लोग, एग्जाम्पल से समझोगे, नहीं समझ आ रहा है इसे, चलिए एग्जाम्पल कहाँ लिखे कहाँ लिखे, ओके ओके यहाँ लिख देते भाई, ठीक है। डिस्गाइज्ड Unemployment का दोस्तों मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये दोस्तों कौन है, ये आपके फेवरेट राहुल सर है, ये आपके फेवरेट राहुल सर है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें JR Tutorials का जो ऑफिस है दोस्तों, हमें ये बड़ा करना है, हम हमारे जेआर ऑफिस को हम डेवलप करना चाहते हैं भाई। अभी सिर्फ एक फ्लोर पे है समझो आप, तो अभी हम इसको सेवन टेन फ्लोर तक ले जाना चाहते हैं, हम इसको सीधा टेन फ्लोर तक बनाना चाहते हैं। ये हमारी बिल्डिंग है, नई ऑफिस है ना, आप लोग इतना प्यार दोगे तो हम इससे भी बड़ी बिल्डिंग बना देंगे दोस्तों। लेकिन यहाँ पे ये जो राहुल सर है ये हमारे ऑफिस को डेवलप करना चाहते हैं, और ये जो डेवलपमेंट प्रोसेस में दोस्तों सिर्फ और सिर्फ दस एम्प्लॉय की जरूरत है, सिर्फ और सिर्फ दस लेबर की जरूरत है, सिर्फ दस लेबर की, उससे ज्यादा जरूरत नहीं है यार, है ना। ये जो दस लेबर है इनमें काम हो जाएगा, ये एक महीने के अंदर ये ऑफिस को कंप्लीट कर देंगे। लेकिन सर फिर क्या सोचते हैं, राहुल सर को आप बच्चों ने आइडिया दिया, पता है क्या आइडिया दिया, सर दस लेबर है ना, इससे अच्छा सर आप पता है क्या करो, आप बीस लेबर कर लो।
सर ये 20 लेबर है, ये लोग जो काम एक महीने में होने वाला था अब और जल्दी कर देंगे, उस काम को 30 डेज नहीं सर 20 दिन में कर देंगे। राहुल सर ने सोचा यार तुम्हारी बात तो बिल्कुल सही है, एकदम सही बात कर रहे हो तुम, लेकिन तुम लोग ने दोस्तों ये नहीं बताया ये 10 लोग जो है ना ये पूरे टाइम काम नहीं करते थे, आधे टाइम तो यार टाइम पास करते थे। अब ये 10 के साथ और 20 लोग आ गए, मतलब और 10 लोग जुड़ गए, है ना, पहले 10 थे, अब तुमने और 10 बोल दिया करने को, तो सर के पास अब कितने लेबर थे, अब 20 लेबर है। भाई 20 लेबर जो है ना ये लोग काम कम और बातें ज्यादा कर रहे हैं। कोई भाई लेटा हुआ है तुम्हारे जैसा भी कोई बच्चा लेट के देख रहा है ना लेक्चर, हाँ उसके जैसा ही लेटा हुआ है, कोई बच्चा विंडो के बाहर ऐसा देख रहा है, हाँ हाँ ऐसे काम कर रहे हैं लोग, अरे ऐसे तो ऑफिस नहीं बन रहा है ना। लेकिन अब यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, अब इस एग्जाम्पल हो गया, यहाँ पे खत्म हो गया एग्जाम्पल, आओ टॉपिक पे आओ वापस। बच्चा कह रहा है सर कैसा बकवास एग्जाम्पल देते हो, अरे आओ ना यार यहाँ पे ध्यान दो। जनरली फाउंड इन विलेज, फिर क्या दोस्तों, situation in which more people are doing work, यहाँ पे देखिए देन एक्चुअली रिक्वायर्ड, मतलब कि दोस्तों देखिए वो जो काम था ना वो 20 लोगों में भी हो सकता था, 10 लोगों में, अरे क्या बोल रहा हूं मैं, देखिए दोस्तों वापस वापस वापस, सॉरी मैंने मिस्टेक किया बोलने पे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। Situation in which more people are doing work than actually required, इसका मतलब दोस्तों वो एग्जांपल को याद कीजिए राहुल सर वाले का, उसमें यहाँ पे ये पॉइंट ये दर्शाना चाहता है कि वो काम जो है ना दोस्तों वो 10 लोग भी कंप्लीट कर सकते थे, लेकिन फालतू में आपने और 10 लोग को एम्प्लॉय कर दिया, सो that बेचारे बैठे हुए थे, अरे तुम भी कुछ काम करो, तुमने सोचा वो तुम्हारा काम जल्दी कर देंगे, लेकिन वो तो कुछ और ही निकला। लेकिन ये लोग जो है दोस्तों आते हैं डिस्गाइज Unemployment में, मतलब कि तुमने यार मतलब 10 लोग चाहिए थे सिर्फ काम पे, लेकिन तुम 20 को ले आए, अब इनको मना तो नहीं कर सकता, चलो आ जाओ काम पे, वो वाली बात हो गई। और देखिए दोस्तों nearly 20% labour in India, 20% labour in rural में जो एरिया होता है हमारे इंडिया का आर डिस्गाइज्ड, मतलब दोस्तों जो कंस्ट्रक्शन की फील्ड है ना यहाँ पे ज्यादातर ऐसा देखने को मिला जाता है, और वैसे एग्जांपल हमने दिया है ना। चलिए आखिरी स्लाइड पे चलते हैं, और ये तो भाई 2 मिनट का काम है, आओ पूरा फोकस यहाँ पे भाई, पूरा फोकस यहाँ पे 30 मिनट्स तक की वीडियो हो चुकी है, वेरी गुड। जो बच्चा यहाँ पे स्टार्ट टू एंड है, बहुत ज्यादा प्यार मेरे भाई, I hope आप ये लेसन में बहुत अच्छे मार्क्स लाओ, है ना। और जो बच्चा बीच बीच में ब्रेक ले रहा है कोई बात नहीं, लेकिन आपको पूरे फोकस के साथ देखना है, ठीक है। पता चला भाई इस साइड पे कॉल चालू है, है ना, परपेचुअल सक्सेशन से वहां पे लेक्चर चालू है, ऐसा नहीं करना भाई, पूरा फोकस यहाँ पे होना चाहिए। देखिए दोस्तों अभी हम क्या कर रहे हैं, पहले ये समझिए आप, हमने क्या समझा दोस्तों, हमने रूरल Unemployment को पूरी तरह से समझा। अब दोस्तों हम चलने वाले अर्बन पे, और अर्बन के सिर्फ एजुकेटेड वाले पार्ट को हम आज कवर करेंगे, और ये जो वाला पार्ट है ना, ये वाला, इसके लिए हम अलग सा एक लेक्चर डालेंगे, लेक्चर नंबर 2, एकदम क्लियर। चलिए अब एक पॉइंट पढ़ना है, एजुकेटेड Unemployment, यार ये एकदम बढ़िया सा, इसमें मजा आएगा देखो। चलिए अर्बन एम्प्लॉयमेंट, अर्बन आपको पता है ना, कुछ ऐसे सिटीज या टाउन है ना, वहां पे लेकिन दोस्तों जो सिटी में रहता है, जो टाउन में रहता है, क्या वहां पे जितने भी लोग सबके पास जॉब है आज? नहीं सर, क्या बात करते हो, आधे से ज्यादा बेचारे जो लोग हैं गवर्नमेंट को मतलब वल्गर वर्ड्स को यूज करके उनको गालियां देते रहते हैं कि सर जॉब दे दो सर, वही लोगों की बात कर रहा हूं मैं अभी। क्या है दोस्तों, देखिए एजुकेटेड Unemployment. दोस्तों एजुकेटेड यानी कि यहाँ पे वो लोग आते हैं जिनके पास एजुकेशन है, जिनने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली है, जो अपने पोस्ट ग्रेजुएशन में है, लेकिन उस बेचारे के पास जॉब नहीं है। और अगर जॉब उसको मिल भी रही है, है ना, तो लेकिन उसको उतनी नहीं मिल रही। जैसे देखिए दोस्तों एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे माना जाता है कोई अगर सीए है या कोई सीएस या कोई सीएमए या एमबीए, जो भी ले लो आप, जो भी जो भी सीएमए हो गया, एलएलबी हो गया, एमबीए हो गया, जो भी आप बनना चाहते हो, ये लोग कैसा माना जाता है जो इनकी सैलरी होती है ना दोस्तों, ये इनकी मिनिमम फाइव टू टेन लैक्स के बीच में होती है, मिनिमम फाइव टू टेन लैक्स के बीच में, ठीक है। अब लेकिन ये जो सीएस है ना, ये तुम्हारा भाई सीएस, मेरे को एक जॉब का ऑफर आया सिर्फ बीस हजार पर मंथ। अब एक बात बताओ मुझे, क्या मैं एक सीएस हूँ, है ना, मैं बीस हजार काम करने को तैयार हो जाऊंगा क्या? बच्चा कह रहा है सर हो जाना चाहिए। अरे क्यों हो जाऊं, मेरी जो क्वालिफिकेशन है दोस्तों, ये हमारे देश में बहुत कम लोग हैं। इनफैक्ट हमारे देश में सिर्फ इक्यावन हजार सी एस है, और उसके हिसाब से देखा जाए तो मेरे को बीस हजार तो बहुत कम मिल रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये जो सीन है ना, ये जो दिक्कत है यहाँ पे, इसमें कवर होता है एजुकेटेड Unemployment. मतलब बेचारा एजुकेशन तो है उसके पास, लेकिन जॉब ही नहीं है, है ना। तो अब वो जो सी एस हूँ मैं, मैं सोचूंगा यार खाली बैठा हूँ घर पे, इससे अच्छा तो कुछ तो कर ले तो बीस हज़ार ही मिलेंगे। लेकिन दोस्तों मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हाँ, यहाँ पे ये जो लोग मैंने यहाँ पे कवर किया है ना, C S, C S, C M A, ये तीनों की तो हाल ऐसा नहीं होता है जिनको बीस हज़ार में काम करना पड़े। हाँ खैर एम बी ए वालों का हाल ऐसा हो जाता है, क्योंकि आजकल हमारे देश में दोस्तों एम बी ए हर कोई कर लेता है। अब मैटर वही है ना कि आप कौन से कॉलेज से करते हो, कितने अच्छा आपने वहाँ से सीखा, क्या टैलेंट, क्या नॉलेज आप वहाँ से लेके आ रहे हो, तभी आपको जॉब मिलेगा। लेकिन जब हम बात करते हैं C S, C S, C M A की, यहाँ पे भाई क्वालिफिकेशन मैटर करती है, तो ये तीनों को जॉब की मतलब कोई दिक्कत नहीं होती। बाकी ये लोगों को थोड़ी जॉब की दिक्कत होती है, क्योंकि एमबीए तो हर कोई कर लेता है। लेकिन ये जो ऊपर के एग्जाम्स है ना, C S, C S, C M A, ये कॉम्पिटिटिव पेपर्स है, जो क्लियर करेगा वही आगे बढ़ेगा। यहाँ पे वो वाला गेम चलता है ना, तो ऐसे लोग के पास भी जॉब नहीं होती कभी कभार। यहाँ पे ये पॉइंट ये कहना चाहता है, ठीक है। बाकी जो इंडस्ट्रियल Unemployment वाला पार्ट है, हम इसे दोस्तों करने वाले नेक्स्ट लेक्चर में, वो भी हम सीखेंगे लेक्चर नंबर टू में। तो दोस्तों इसी के साथ हमने लेक्चर नंबर वन को पूरी तरह से समझा, और इसी के साथ अब बारी आ चुकी है आपसे अलविदा कहने की। लेकिन जब हम लेक्चर नंबर टू स्टार्ट करेंगे तब हम दोस्तों इंडस्ट्रियल Unemployment से स्टार्ट करेंगे। मैं वहां पे एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करूंगा ये एक्सप्लेन करने का, क्योंकि हम बहुत डिटेल में जा चुके हैं इस वाले लेक्चर के लिए, जो इतनी ज़रूरत नहीं थी। लेकिन मैं सोचा यार आप हमारे बच्चे हो, JR Tutorials के बच्चे हो, इतना तो हमारा फर्ज बनता है करना, है ना। तो बस फिर दोस्तों इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही।
गोल्डी मुंद्रा, जाके फॉलो कीजिए, प्यार कीजिए। और दोस्तों कहाँ पे भी आपको दिक्कत आ रही है कमेंट सेक्शन पे प्लीज़ आप कमेंट कीजिएगा, इंस्टा पे भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलो मैं आपका थोड़ा भी समय नहीं लूंगा, चलता हूं, मिलता हूं आप सभी से नेक्स्ट सब्जेक्ट में, नेक्स्ट लेक्चर में, इकोनॉमिक्स के लेक्चर नंबर टू के साथ। चलिए दोस्तों अपना ख्याल रखना, पढ़ाई करना, शेयर करना है दोस्तों। हम बहुत जल्द वन मिलियन से ज़्यादा हो जाएंगे, क्या पता, किसी को पता नहीं चले, फटाफट शेयर करो यार।